Hello friends, welcome to Radiant Competition Classes. मैं आज आप लोगों के समक्ष BPSC TRE 3.0 जो एग्जाम कल से होने वाली है उसके लिए जो अंत में क्या पढ़ें जहां से आपका 5 नंबर इंक्रीज कर जाए, ऐसे टॉपिक पर वीडियो बनाने जा रहा हूं। खास करके जीएस पेपर जो होगा आपका, यानी कि जनरल नॉलेज का जो सामान्य ज्ञान का जो सामान्य अध्ययन का जो पेपर होगा उसके लिए वरदान साबित होने वाला है। साथ ही साथ सबसे ज़्यादा फायदा तो जो 9th 10th के टीचर अभ्यर्थी हैं, शिक्षक अभ्यर्थी हैं, उनके लिए, खास करके जो सोशल साइंस के हैं उनके लिए ये रामबाण साबित होने वाला है। तो यहाँ पर मैं ऐसे टॉपिक को इंक्लूड कर रहा हूँ जहाँ से पिछले बार भी प्रश्न लड़ा था, यानी पिछले दो TRE 1 और TRE 2 में यहाँ से डायरेक्ट प्रश्न लड़ा था। ऐसे प्रश्नों को मैं यहाँ शामिल कर रहा हूँ। थोड़ा सा वीडियो आप अंत तक जरूर देख लीजिएगा। चलिए देखिएगा चिपको आंदोलन। यहाँ से सवाल पूछा जाता है कि चिपको आंदोलन की शुरुआत कब से मानी जाती है। तो देखिएगा, उत्तर प्रदेश टेहरी गढ़वाल पर्वतीय जिले में सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में अनपढ़ जनजातियों द्वारा 1972 में ये आंदोलन प्रारंभ किया गया था। इस आंदोलन में स्थानीय लोग ठेकेदारों की कुल्हाड़ी से हरे भरे पौधों को काटते देख उसे बचाने के लिए अपने आगोश में पौधों को घेर कर इसकी रक्षा करते थे। इसे कई देशों में स्वीकारा गया था। तो आपको याद रखना है कि ये जो चिपको आंदोलन है इसकी शुरुआत किसने किया था? सुंदरलाल बहुगुणा। ये क्वेश्चन पिछले बार भी पूछा था, हो सकता है इस बार क्वेश्चन पूछा जाए ये कब स्टार्ट किया गया? 1972 में। कौन सी जनजातियों के द्वारा? अनपढ़ जनजातियों के द्वारा। ये तीन प्रश्न यहाँ से बन जाता है दोस्तों। चलिए उसके बाद हम लोग देख लेते हैं, इधर देखिएगा, अब यहाँ पर देखिए इससे कौन कौन क्वेश्चन बनेगा। भारत में संयुक्त वन प्रबंधन क्षरित वनों के प्रबंध और पुनर्निर्माण में स्थानीय समुदाय की भूमिका के महत्व को उजागर करते हैं। औपचारिक रूप में इन कार्यक्रमों की शुरुआत 1988 ईस्वी में हुई थी, जब उड़ीसा राज्य में संयुक्त वन प्रबंधन का पहला प्रस्ताव पास किया गया था। आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है वन प्रबंधन का पहला प्रस्ताव कहाँ पास किया गया था? तो उड़ीसा में। कब पास किया गया? 1988 में। वन विभाग के अंतर्गत संयुक्त वन प्रबंधन क्षरित वनों को बचाने के लिए कार्य करता है और इसे गांव के स्तर पर संस्थाएं बनाई जाती है, इसमें ग्रामीण और वन विभाग के अधिकारी संयुक्त रूप से कार्य करते हैं दोस्तों। तो ये भी आप अच्छी तरह से नोट कर लीजिएगा। एक यहाँ से प्रश्न बनता है, बार बार पूछा जाता है सभी प्रकार के एग्जाम में कि टाइगर प्रोजेक्ट यानी बाघ परियोजना।
वन्य जीवन संरचना में टाइगर एक महत्वपूर्ण जंगली जाति है। 1973 में अधिकारियों ने पाया कि देश में 20वीं शताब्दी के आरंभ में बाघों की अनुमानित संख्या 5500 से घटकर 1827 रह गई। तो आपको पूछा जाता है कि टाइगर प्रोजेक्ट की शुरुआत कब से मानी जाती है, तो इसका राइट आंसर होगा 1973। उसके बाद देख लीजिएगा कि यहाँ पर कुछ और भी महत्वपूर्ण बात है कि आप जानते हैं कि कैमरून के बोरोरो जनजाति के लोग स्वयं शिकार करने के बदले शेरों द्वारा किए गए शिकार पर धावा बोलते हैं। इससे शेरों की संख्या में कमी आती है। इस प्रकार के शिकार को क्लेप्टोपैरासाइटिज्म कहते हैं। यहाँ से भी प्रश्न पिछली बार पूछा गया था दोस्तों। तो ये सब जितना भी ये सरकार की यानी बिहार सरकार की जो 9th 10th की बुक है, यहाँ से एक कलेक्शन मैं आपको दे रहा हूँ। ये आप एक बार जरूर शुरू से अंत तक वीडियो देख के जाइएगा। यहाँ से 5 प्रश्न कम से कम आपके रहेंगे ही। चलिए अब यहाँ पे देखिए, स्पष्ट रूप से देख लीजिएगा, बाघ परियोजना विश्व को की बेहतरीन वन्य जीव परियोजनाओं में से एक है। इसकी शुरुआत 1973 ईस्वी से हुई है। ये प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है। बाकी डाटा जो है आप अद्यतन देख लीजिएगा। यहाँ जो है ऑलरेडी बहुत सारा चेंज हो गया है। अब देखिएगा कुछ बातें यहाँ पर जानकारी के लिए है। बाघ संरक्षण मात्र एक संकटग्रस्त जाति को बचाने का प्रयास नहीं है, अपितु इसका उद्देश्य बहुत बड़े आकार के जैव जाति को भी बचाना है। उत्तरांचल में कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, पश्चिम बंगाल में सुंदर राष्ट्रीय उद्यान, मध्य प्रदेश में बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, राजस्थान में सरिस्का वन्यजीव पशु विहार, असम में मानस बाघ रिजर्व और केरल में पेरियार बाघ रिजर्व भारत में बाघ संरक्षण परियोजना के उदाहरण हैं। आपको ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है, तो ये उत्तराखंड के अंदर है। और सुंदरलाल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, पश्चिम बंगाल में है। बांधवगढ़ कहाँ है, तो मध्य प्रदेश में है। सरिस्का कहाँ है, तो राजस्थान में है। मानस बाघ रिजर्व कहाँ है, तो ये आपका असम में है। पेरियार कहाँ पे है, तो केरल में है। तो ये 5-7 क्वेश्चन भी आप यहाँ से आसानी से कर सकते हैं दोस्तों। चलिए उसके बाद अगला सवाल देखिए, हम यहाँ से देखिए क्वेश्चन पूछा जाता है कि विकासशील देशों की जैव संपदा का विकसित देशों द्वारा अपनाई गई बायोपायरेसी कई उदाहरण देखने को मिला है। उपयोगी जर्म प्लाज्म की पहचान तथा आवश्यक परिवर्तन एवं प्रतिस्थापन कर ऐसा संभव हो पाया है। यहाँ पश्चिमी अफ्रीका में पाए जाने वाला पंट डिपलांड्रा ब्राइजनी ब्रेजनी नाम का पौधा इसी प्रभाव में आ गया। और इसमें देखिएगा, इस पौधे से पाए जाने वाले एक प्रकार के प्रोटीन की मिठास चीनी से 2000 गुना अधिक होती है। यानी प्रोटीन्स की मिठास चीनी से 2000 गुना जो होगा उसका नाम क्या है, तो पंट पिलांड्रा ब्रेजनी ब्रेजनी। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है दोस्तों।
उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ से पूछा जाता है कि हॉट स्पॉट्स, नॉर्मन मायर्स ने 1988 में इस शब्द का प्रयोग किया था। आप ये सबसे इंपॉर्टेंट बात को याद रखिएगा कि हॉट स्पॉट शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था, ये नॉर्मन मायर्स ने किया था। और ये नॉर्मन मायर्स ने इस शब्द का प्रयोग कब किया, तो 1988 ईस्वी में किया था। यानी the hot spots are the richest and the most threatened reservoir of plant and animal life on the earth. और इसके लिए कौन कौन सी शर्तें होती है देख लीजिएगा कि देखिए आजकल क्वेश्चन बीपीएससी में थोड़ा सा ट्विस्टेड रहता है, यानी कि कई कारण इसमें कौन कौन सही है। देखिए दो कारण है, आप इसको देख लीजिएगा। देशज प्रजातियों की संख्या का निर्धारण, ऐसी प्रजातियां जो अन्य और कहीं नहीं पाई जाती है, और अधिवास पर अतिक्रमण की सीमा निर्धारित करना, ये दो महत्वपूर्ण इसका पहचान है। हॉट स्पॉट शब्द का प्रयोग किसने किया, तो नॉर्मन मायर्स ने किया। कब किया, 1988 ईस्वी में किया था। उसके बाद देखिए महात्मा बुद्ध ने जो है पेड़ के बारे में क्या कहा, इस ये कथन भी कभी कभी पूछ देता है। महात्मा बुद्ध ने 487 ईस्वी पूर्व में कहा था, पेड़ एक विशेष असीमित दयालु और उदारपूर्ण जीवधारी है जो अपने सतत पोषण के लिए कोई मांग नहीं करता और दानशीलता पूर्वक अपने जीवन की क्रियाओं को भेंट करता है। यह सभी की रक्षा करता है और स्वयं पर कुल्हाड़ी चलाने वालों पर भी छाया प्रदान करता है। ये कथन किसका है, तो महात्मा बुद्ध का है दोस्तों। चलिए उसके बाद हम लोग इसमें देख लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, यानी रामसर कन्वेंशन कब हुआ था, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो रामसर कन्वेंशन देखिएगा 1971 में हुआ था। ये विश्व प्राकृतिक और सांस्कृतिक धरोहर संरक्षण एवं रक्षा अधिनियम 1972 के अंतर्गत बनाए गए अंतर्राष्ट्रीय नियमों के द्वारा वन्य जीवों के संरक्षण के प्रयास किए जा रहे हैं। यानी रामसर कन्वेंशन, रामसर नामक स्थान ईरान के अंदर है और ये रामसर कन्वेंशन कब हुआ था, 1971 ईस्वी में। ये भी क्वेश्चन लगातार पूछा जाता है। चलिए उसके बाद हम लोग देख लेते हैं कि कौन कौन सा राष्ट्रीय कानून है, कौन कौन सा आर्टिकल है जो वन्य जीव से संबंधित है। देखिएगा भारत विश्व के उन देशों में से है जिसमें पर्यावरण तथा वन्य जीवन की रक्षा का प्रावधान संविधान में किया है। संविधान की धारा 21 के अंतर्गत अनुच्छेद 47, 48 तथा 51A वन्य जीवों और प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के नियम हैं। ये चार आर्टिकल, ये पॉलिटी का भी क्वेश्चन हो जाएगा, ये याद रखिएगा। धारा 21 के अंतर्गत है 47, 48, 51 ये जो 4 आर्टिकल है, यानी 21, 47, 48 और 51 ये और 51A का फिर जी, ये किससे संबंधित है, तो ये वन्य जीवों तथा प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण से संबंधित है दोस्तों। भारतीय वन्य जीव बोर्ड जो है इसका गठन कब किया गया था, इंडियन वाइल्ड लाइफ बोर्ड का गठन कब किया गया था, 1952 ईस्वी में किया गया था। ये भी आपको याद रखना है, नोट कर लेना है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा।
चलिए उसके बाद हम लोग देखिए जैव विविधता अधिनियम, यानी ये कब बना था, ये देख लीजिएगा 2002 में बना था। ये अत्यंत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आप इसे भी नोट कर लीजिएगा, यहाँ से प्रश्न रहेगा ही दोस्तों। चलिए उसके बाद एक बहुत ही महत्वपूर्ण टर्म का यूज होता है, यानी प्राकृतिक अधिवासी वातावरण में विकसित होने वाले पौधों और जंतुओं को वन्य जीव कहते हैं। और इस प्रकार पादप के लिए फ्लोरा शब्द का प्रयोग किया जाता है और जंतु के लिए जो है फौना शब्द का प्रयोग किया जाता है। ये दोनों जैव मंडल का अंग है। प्रायः कहा जाता है कि पादप के लिए कौन सा वर्ड का यूज किया जाता है और जंतु के लिए कौन सा, तो फ्लोरा और फौना आपको ये भी याद रख लेनी है। उसके बाद देख लीजिएगा यहाँ से क्वेश्चन रहता है, मैं आपको बता दूं पवन ऊर्जा के मामले में, पवन ऊर्जा में देख लीजिएगा कि सबसे ज्यादा पवन ऊर्जा के मामले में कौन सा राज्य आगे है। ये आपको थोड़ा सा पढ़ करके मैं सुना दूं। पवन ऊर्जा पवन चक्कियों की सहायता से प्राप्त की जाती है। पवन चक्की पवन की गति से चलती है और टरबाइन को चलाती है। इससे गतिज ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। भारत विश्व का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा उत्पादक देश है। यहाँ मानसून एवं पछुआ पवनों को ऊर्जा के स्रोत के रूप में प्रयोग किया जाता है। इसके अतिरिक्त स्थानीय पवनों, स्थलीय एवं समुद्री समीरों को भी विद्युत उत्पादन में प्रयोग किया जाता है। भारत में पवन ऊर्जा के विकास के लिए बहुत बड़ी महत्वाकांक्षी योजना तैयार की गई है, जिसके अंतर्गत 300 वायु चालित टरबाइनों को विशेषतया सागर तटीय क्षेत्रों के 12 अनुकूल स्थानों पर स्थापित किए जाएंगे। देश में पवन ऊर्जा की संभावित उत्पादन क्षमता 50,000 मेगावाट है। इसमें पवन ऊर्जा के लिए आप यदि देख लीजिएगा तमिलनाडु, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र तथा कर्नाटक में अनुकूल परिस्थितियां विद्यमान है। सबसे ज्यादा तमिलनाडु, उसके बाद राजस्थान, उसके बाद गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक में अनुकूल परिस्थितियां हैं। गुजरात के कच्छ में लांबा का पवन ऊर्जा संयंत्र एशिया का सबसे बड़ा संयंत्र है, आपको ये नोट करना है। यानी कि देखिएगा गुजरात के कच्छ में लांबा का पवन ऊर्जा संयंत्र एशिया का सबसे बड़ा संयंत्र है। दूसरा संयंत्र तमिलनाडु के तूतीकोरिन में स्थित है। उसके बाद ज्वारीय ऊर्जा के बारे में यदि हम लोग बात कर लें, समुद्री ज्वार तथा तरंग में जल गतिशील रहता है, अतः इसमें अपार ऊर्जा रहती है। अनुमानतः भारत में 8000 से 9000 मेगावाट संभाव्य ज्वारीय तरंग ऊर्जा है और खंभात की खाड़ी सबसे अनुकूल है। यानी ज्वारीय ऊर्जा के लिए सबसे अनुकूल जो है ये खंभात की खाड़ी जो गुजरात के अंदर है, जहाँ से 7000 मेगावाट ऊर्जा प्राप्त किया जाता है। इसके बाद कच्छ की खाड़ी और सुंदरबन का स्थान आता है। उसके बाद हम लोग देख लेते हैं और कौन कौन सा चीजें देखिएगा। यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था पिछले बार कि भारत में यूरेनियम का विशाल भंडार झारखंड के जादूगोड़ा में है। ये जादूगोड़ा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो यूरेनियम के लिए। कहाँ पे है? झारखंड में है। यहाँ 97 किलोमीटर लंबी पट्टी में यह फैला हुआ है। उसके अलावे हम लोग देखें, भारत में 1955 में प्रथम आणविक रिएक्टर मुंबई के निकट तारापुर में स्थापित किया गया था। यानी भारत में प्रथम परमाणु रिएक्टर कहाँ स्थापित किया गया था? तो ये 1955 में तारापुर में स्थापित किया गया था। और वर्तमान में 6 परमाणु विद्युत गृह है। याद रख लीजिएगा 6 का नाम। एशिया का सबसे बड़ा विद्युत गृह है तारापुर, और ये जो है कहाँ पर है? तारापुर महाराष्ट्र के अंदर है। उसके बाद देखिएगा यहाँ पर यूरेनियम के स्थान पर थोरियम से प्लूटोनियम बनाकर विद्युत उत्पन्न किए जाते हैं, क्योंकि भारत में थोरियम के भंडार काफी समृद्ध है। राणा प्रताप सागर ये राजस्थान के कोटा में स्थापित है, ये भी आपको याद रखना है। कल्पक्कम कहाँ है? तमिलनाडु में है। 1983 एवं 85 से कार्य करना शुरू किया है। चलिए अब हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं कॉफी। कॉफी की 3 किस्में आप याद रखिएगा, अरेबिका, लिबेरिका और रोबस्टा। भारत में उत्तम किस्म की अरेबिका कॉफी उपजाई जाती है, जिसकी पूरे विश्व में मांग है। भारत में यह आरंभ में यमन से लाया गया था और बाबा बुदन की पहाड़ी पर लगाया गया था। आपको ये याद रख लेना है दोस्तों। उसके बाद देखिएगा, इतना कम से कम 12 से 13 मिनट में मैं आप लोगों को 5 प्रश्न का उत्तर देने के लिए एबल बना दिया। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। यदि हमारा वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।